दोस्तों आईफोन के बारे में सबसे पहली ये मेरी वीडियो है जो कि मैं नहीं चाहता था बनाना। फाइनली मैं iPhone SE यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि जो तीसरा है iPhone SE 3, मतलब जो 2022 में अभी लॉन्च होगा, उसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड वाला भी है और डिज़ाइन के भी मामले में सरप्राइज करने वाला है। तो ये मान के चलिए जो 2019 में या 20 में जो भी लॉन्च किया गया था, जो भी दोनों सीरीज़, उससे बहुत ही ज़्यादा अपग्रेडेशन इसमें होंगे। तो आईफोन के जितने भी सीरीज़ हैं एसई के 1 2 3, तो ये 3 के बारे में लेटेस्ट वाली बात कर रहा हूँ, जहाँ पे प्राइस और इसके फीचर्स और डिज़ाइन भी कह रहे हैं कि सेम आपको नहीं मिलेगी, कहीं थोड़ी बहुत हद तक चेंजेस हो गई। दोस्तों वही सेम चीज़ें शुरू करने से पहले बता दूं, चैनल में पहली बार आना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना ताकि आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलती रहे। तो बात मैं कर रहा हूं iPhone SE 3 2022 को लेकर बताया जा रहा है कि अभी ये काफ़ी कभी भी लॉन्च किया जा सकता है, कोई एक डेट इन्होंने फिक्स नहीं किया है। अब ये एप्पल के मुकाबले में एक अफोर्डेबल आईफोन को लेकर पिछले काफ़ी समय से खबरें आ रही थी, जैसे कि मैंने बताया था आपको कि डिज़ाइन के भी बद, के बदलाव किए जा सकते हैं और चांस काफ़ी कम लगते हैं कि, और कभी-कभी होता है कि ये करेंगे और कभी-कभी होता है कि नहीं करेंगे, लेकिन आप उम्मीद मत हारिए। अब यहाँ पे जो आने वाला इसमें है, इसमें बता दूं कि जो वेरिएंट आपको मार्च के महीने में भी किए जा सकते हैं, तीसरा कुछ भी। और सैमसंग के पहले ही अपने प्रीमियम फ्लैगशिप फ़ोन स्मार्टफोन को एस को लॉन्च कर चुका है, वन प्लस भी लॉन्च कर चुका है, सब लोगों ने भी फिलहाल लॉन्च कर दिए हैं। लेकिन आईफोन की बारी इस बार है कि एसई को कब लॉन्च करेगा। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं प्राइस के लिए, तो जो एसई 2022 की जो प्राइस रखी गई है दोस्तों, मतलब कि बता दूं कि ये प्राइस आपको शायद, मैं थोड़ा रोक रहा हूँ, बाद में बता रहा हूँ आपको। इसके पहले बता दूं 5G connectivity के साथ आएगा और इसमें आपको ए फिफ्टीन बायोनिक प्रोसेसर भी दिए जा सकते हैं, दिए जा सकते हैं जो पिछले साल 13 सीरीज़ में प्रोसेसर के साथ पेश किया गया था वो आएंगे। और iPhone SE 3 को लेटेस्ट में iOS operating system पे सॉफ्टवेयर पे भी अब उन्होंने लॉन्च करेंगे। और कैमरे की बात कर लें तो आपको 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा सेंसर का होगा और 7 मेगापिक्सल का आपको कैमरा दिए जाएंगे जो कि सेल्फी के होंगे। अब यहाँ प्राइस को लेकर बात करूँ तो 300 डॉलर का मतलब कि आपको बाईस हज़ार, साढ़े बाईस हज़ार रुपये के आसपास। तो ये बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इंटरेस्टिंग और चौंका देने वाली खबर है। अगर ये फ़ोन, क्योंकि जो ऐसी और भी फ़ोन थे तीस हज़ार लेके बत्तीस हज़ार रुपये जो कोई डिस्काउंट में आ रहे थे कि अट्ठाईस हज़ार रुपये तक में फ़्लिपकार्ट पे अवेलेबल था, जो टू एस सी टू था जो 2020 में लॉन्च किया गया था शायद, हाँ। तो ये अब ये बाईस हज़ार, साढ़े बाईस हज़ार रुपये के आसपास है। तो मेरे हिसाब से या किसी के भी हिसाब में बहुत कुछ है। जो प्रोसेसर भी आपको बताया जा रहा है कि 13 मेगा जो आईफोन 13 में दे रखा था वो कुछ कुछ सिमिलरिटी आपको इसमें भी देगा। लेकिन फ़िलहाल के लिए दोस्तों ये तो अभी लीक्स है, हालांकि ऑफिशियली ये तो कंफर्म नहीं किया गया है। फ़िलहाल के लिए दोस्तों अगर मैं वीडियो को यहाँ पे एंड करता हूँ और आप लोग कमेंट करके ज़रा बताना कि क्या ये बाईस हज़ार, साढ़े बाईस हज़ार रुपये iPhone SE 3 में देना मुनासिब है या फिर कुछ कम कुछ ज़्यादा।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ आप लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।